Hi guys, welcome back to my channel. तो गाइज, अगर आप भी accenture ज्वाइनिंग का वेट कर रहे थे और अभी तक आपको ज्वाइनिंग नहीं मिली हुई है तो आप लोगों के लिए accenture की तरफ से सबसे बड़ी गुड न्यूज़ आ चुकी है। तो गाइज, मैं आज इस वीडियो में पूरा डिटेल्स बताऊंगा कि कब आपकी ज्वाइनिंग होने वाली है और साथ ही साथ ये भी बताऊंगा, पूरा डिटेल्स बताऊंगा कि कब आपको कौन सा मेल रिसीव्ड हुआ था। इसके साथ मैं wipro के जो ऑनबोर्डिंग का वेट कर रहे हैं, जो wipro विल के हुए या इलाइट के हुए या टर्बो के हुए, उनका भी स्टेटस बताऊंगा कि क्या उनकी ऑनबोर्डिंग का अभी स्टेटस है, क्या उन्होंने अभी तक बताया है या किसी ने कोई क्वेश्चन पूछा तो उनकी रिप्लाई क्या आ रही है ऑनबोर्डिंग के की जो टीम है wipro की उनकी तरफ से। तो हर एक चीज़ आपको इस वीडियो में डिटेल्स में बात करने वाला हूँ। तो गाइज, अगर आप भी इस टाइप की वीडियो देखना चाहते हैं और ऑनबोर्डिंग का वेट कर रहे हैं तो आप वीडियो को लास्ट तक देखना ताकि आपको अच्छे से हर एक अपडेट मिल जाए। तो गाइज, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो और इसके साथ ही अगर आपको किसी भी कॉर्पोरेट लाइफ हुआ या आपको IT sector के किसी भी अपडेट से रिलेटेड कोई भी वीडियो चाहिए तो आप डेली बेसिस पे इस चैनल पे आके विजिट कर सकते हैं। यहाँ पे डेली बेसिस पे वीडियो अपलोड किए जाते हैं जहाँ से आपको जो भी जानकारी चाहिए वो ले सकते हो। तो चलिए गाइज, हम वीडियो का स्टार्ट करते हैं। तो गाइज, सबसे पहले कि अगर आप accenture onboarding का वेट कर रहे थे और आ, आपकी ज्वाइनिंग अभी तक नहीं आई हुई है तो आप लोगों के लिए सबसे बड़ी गुड न्यूज़ है। तो गाइज, आपको ज्वाइनिंग का डेट बताने से पहले आपको एक बता देता हूं कि कब आपने अप्लाई किया था और कौन से दिन डेट को आपकी मेल रिसीव्ड हुई थी, कौन सी मेल किस डेट को रिसीव्ड हुआ था। तो सबसे पहले तो गाइज, आपने अगर जून में 2023 में अप्लाई किया था, उसके बाद आपका जो 19 जुलाई को आपका कॉग्निटिव और कोडिंग असेसमेंट हुई थी, जिसके बाद से आपको 25 जुलाई को एक मेल रिसीव्ड हुआ था जिसमें आपको कम्युनिकेशन असेसमेंट से रिलेटेड वो मेल था। जिसके बाद आपका दूसरा मेल रिसीव्ड हुआ था 28 जुलाई को। तो 28 जुलाई को जो मेल रिसीव्ड हुआ था वो आपका इंटरव्यू से रिलेटेड था, जिसमें कि आपने इंटरव्यू दिया था। इंटरव्यू आपको देने के बाद फिर आपको 31 अगस्त को एक दूसरी मेल रिसीव्ड होती है जिसमें कि वो आपका टास्क मेल से रिलेटेड होता है। आपको भी इस टाइप का मेल मिला होगा। और उसके बाद फिर दूसरी मेल एक आती है, वो 27 अक्टूबर की आती है, जिसमें वो टास्क अप्रूवल के नाम से वो मेल आपको रिसीव्ड होती है। उसके बाद जो दूसरी मेल आती है वो ऑफर लेटर का आता है, जो कि आपका 2 नवंबर को रिसीव्ड होता है। आप लोगों को भी रिसीव्ड हुआ होगा। जब ये मेल आती है उसके कुछ दिनों के बाद आपका 19 दिसंबर को डायरेक्ट एक ज्वाइनिंग लेटर का मेल रिसीव्ड होता है, जिसमें कि आप में से ही बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट होंगे जिनको कि ज्वाइनिंग लेटर रिसीव्ड हुआ था। अब मेरे पास भी कुछ मेल आए थे ऐसे, कुछ कैंडिडेट्स जो हैं वो बताया था मेरे मुझे भी। इसके बाद से फिर एक और आपका जो ज्वाइनिंग डेट का जो वेट कर रहे थे वो आपका अब फाइनली आ चुका है, जिसके लिए आपने इतना दिन वेट किया है। और आपको डेट जो बता दूं वो आपका 7 फरवरी 2024 होने वाली है। तो गाइज, अगर आपको भी इस टाइप का मेल रिसीव्ड हुए होंगे तो आप लोगों के लिए बहुत बहुत खुशी की खबर है ये। और आप जिनको भी ये आया अब वो 7 फरवरी को उनकी ज्वाइनिंग हो जाएगी, जिसके बाद उनका जो भी आगे का प्रोसेस है उनको बता दिया जाएगा कि आपको क्या क्या करना है। तो फाइनली accenture जो कैंडिडेट जो ज्वाइनिंग लेटर का वेट कर रहे थे उनका आ चुका है, और जिनका अभी तक नहीं आया है तो कुछ दिन वेट कर लो, मे भी आपका भी ज्वाइनिंग लेटर का मेल रिसीव्ड हो जाए। तो ये रही आपकी accenture ज्वाइनिंग की डेट जो फाइनली जो accenture ने बता दिया है। और इसके बाद मैं बात करने वाला हूँ आपका wipro कैंडिडेट के लिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो कि wipro विल्प के हैं और wipro इलाइट और टर्बो के हैं, जिसमें से जो wipro विल्प के कैंडिडेट हैं उनको ये लगता है कि जो wipro इलाइट और टर्बो के लिए जो डेट आती है अनबोर्डिंग की या ज्वाइनिंग लेटर की, वो wipro से विल्प की जो कैंडिडेट है उनसे अलग होती है। लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है, जब भी आपको मेल रिसीव्ड होगा तो साथ में सबको मेल आते हैं, ये नहीं कि उनकी अलग आएगी और आपकी अलग है, ऐसा कुछ नहीं होता है। और जो भी कैंडिडेट जो कि पूछ रहे हैं कि सर मेरी अनबोर्डिंग कब होगी, wipro की टीम्स को मेल कर रहे हैं या मैसेज कर रहे हैं, तो उनको जो रिप्लाई आ रही है उनका wipro का ये कहना है कि जो भी इनकी अनबोर्डिंग होने वाली है वो उनका अब डिमांड ड्राइव हो गया है, जिसमें कि उनकी जैसे डिमांड होगी उस हिसाब से वो अनबोर्डिंग कर रहे हैं। तो उनका ये कहना है कि जब भी आपकी अनबोर्डिंग की डेट आएगी तो आपको दो हफ्ते पहले बता दिया जाएगा कि आपकी अनबोर्डिंग कब होने वाली है, जो कि इनका बिजनेस रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग वो इस टाइप से वो आपको मेल करेंगे। तो उनका यही कहना है कि आपको वेट करना है, अभी फ़िलहाल में उनका अनबोर्डिंग और जो हायरिंग है अभी होल्ड पे है, अभी कुछ नहीं कर रहे हैं, ऐसा उनका कहना है। तो आप लोगों को अभी वेट करना पड़ेगा कुछ दिन। तो गाइज अगर आप भी wipro कैंडिडेट हैं और वेट कर रहे हैं तो कुछ दिन वेट करो, आपको भी टाइम से मेल आ जाएंगे। तो आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। जो भी टाइम आपके पास है उसको कहीं यूज करके कुछ स्किल्स वगैरह सीखो, जिससे कि आपको आने वाले टाइम में जो भी स्किल रहेंगे इससे कि आप प्रॉफिट कहीं भी ले सकते हो। तो ये सारी रही बातें। तो मैंने सोचा कि इस वीडियो में क्यों ना बता के आपको बता दिया जाए कि क्या अभी wipro विल्प के कैंडिडेट हुए या टर्बो या इलाइट के उनकी क्या अभी स्टेटस चल रही है। तो फिलहाल में wipro onboarding की स्टेटस यही है जो कि फ़िलहाल अभी मैंने बताया। तो फिर अगर आपके पास भी कोई भी अपडेट आती हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताओ, या आप इंस्टाग्राम पर भी डायरेक्ट मैसेज करके वहाँ से अपडेट बता भी सकते हो, और कोई प्रॉब्लम्स हो तो डायरेक्ट पूछ सकते हो। तो ये रही जो कि wipro विल्प के लिए। तो गाइज अगर आप भी accenture onboarding या wipro की अनबोर्डिंग का वेट कर रहे हैं या आपको कोई अपडेट आती है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताओ, ताकि और भी जो व्यूअर्स देखने वाले हैं उनको पता चल सके कि आने वाले टाइम में कब तक हो सकती है, वो भी कुछ आइडिया लगा सकते हैं। तो ये सारे चीज़ें हैं। तो फिर चलिए आपसे अगले वीडियो में किसी नए अपडेट के साथ मिलते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।